हेलो एवरीवन मैं रॉसन सर आपका स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल पर आज हम लोग इंजिनरिंग मेकेनिक्स में यूनिट फाइब को कंटिन्यू करते हैं यूट्फाइब में हम लोग सिंपल मसीन बढ़ रहे थे और उसमें बहुत सारा लेक्चर लिये हैं जिसमें उसके दिपनीशन पार्ट के बारे में बता हैं आज के lecture में हम लोग पढ़ेंगे differential axle and wheel previous lecture में हम लोग पढ़े थे simple wheel and axle ठीक है तो चलिए start करते हैं differential axle and wheel देखिए है क्या आपको याद होगा कि previous lecture में जब हम लोग simple wheel and axle पढ़ा रहे थे तो उसमें बताये थे कि simple wheel axle जो है एक lifting machine lifting machine का मतलब होता है कि ऐसा machine जिसमें कम से कम effort लगा के ज़्यादा से ज़्यादा load को आप उपर की और खीश सकते हैं ऐसे machine को lifting machine कहते हैं तो simple wheel axle जो है वह एक lifting machine का रूप था उसी तरह differential wheel and axle जो है तो it is the modified form of simple wheel and axle मतलब simple wheel axle को थोड़ा modification कर दिये हैं तो ऐसे machine को हम लोग differential axle and wheel कहा है simple wheel में simple wheel और axle में आपको याद होगा कि एक axle था एक wheel था और एक spindle था या उसी को soft कहा रहे हैं हम लोगे आपर अगर soft का size छोटा हो जाएगा तो उसको हम लोग क्या कहेंगे spindle कहेंगे soft का मतलब होता है कोई भी circular rod जो अपने axis पर घूमता है उसको हम लोग soft कहते हैं और अगर वही rod या circular member size में छोटा हो जाएगा तो उसको हम लोग spindle कहते हैं तो spindle के उपर हम लोग axle लगा दिये थे और axle के उपर हम लोग wheel लगा दिये थे और फिर रसी को लपेट दिये थे और effort लगाके load को कीच रहते हैं तो differential wheel axle में क्या है तो differential wheel axle में दो axle use कर रहे हैं इस बार simple wheel axle में एक axle था पर differential wheel axle में दो axle आपका रहेगा और एक wheel रहेगा और एक spindle रहेगा और ball bearing के मदद से इसको supporting कर देंगे ठीक है तो क्या-क्या point है जराद यहां से देखते हैं सबसे पहला क्या करेंगे? एक Spandle लेंगे ये आपका Spandle है ठीक है? जो अपने एकसिस पर घुम रहा है Spandle कहेंगे? नहीं तो आप इसको साफ्ट भी कह सकते हैं बहुत सारे बुक में साफ्ट भी लिका रहाता है और बहुत सारे बुक में स्पंडल, अगर साइज छोटा होगा, तो साफ नहीं कहेंगे, स्पंडल कहेंगे, ठीक है, मेरे पास दो एक्सल है, एक एक्सल को C कह रहे हैं, और एक वील यहां पर है, जिसको वील एक कह रहे हैं, ठीक है, वील का डायमीटर को capital D बोल दिये हैं, ए रसी को इस तरह से लपेटना है, वाउंडिंग करना है, कि याद रखना है, कि एफट आप वील में लगा रहे हो, देखो, वील का डायमीटर अगर आप जाता लेंगे, तो आपको एफट कम लगाना पड़ेगा, ठीक है, तो यहां पर क्या कर रहे हैं, नीचे साइड में ए पेट रहे हैं, यह देखें, वाउंडिंग हो रहा है, और यह वाला जो एकसल है, इसमें जो रसी लगा हुआ है, जो स्ट्विंग लगा हुआ है, वो क्या करेगा, खुलेगा, ठीक है, इसका डायमीटर जादा है, इसका डायमीटर कम है, तो कुछ ना कुछ लोड जो है, वो उपर की और लिफ्ट करेगा और यहां पर एक movable pulley के साथ यहां पर एक movable pulley के साथ load को attach कर दिये हैं यह देखे तो जब आप इस पर force लगाएंगे, effort लगाएंगे तो यह क्या करेगा वील एक चकर मारेगा और वहां से क्या करेगा इसको घुमाएगा यह घुमेगा यह उपर जाएगा और यह खुलेगा तो दोनों मिलके क्या हो रहा है कुछ length जो है इसका उपर की और lift करेगा तो एक क्वाइंट इसके बारे देखते हैं क्या कह रहा है differential axle and wheel is the improved form of simple wheel and axle क्या बोलेते हैं बाबू कि differential wheel and axle जो है वह simple axle and wheel का modification form it consists of a wheel A इसमें एक बड़ा सा wheel लगा रहता है जिसका नाम हम A दे दिए and two axle दो axle रहता है जिसको हम B और C कह लिए आपको पिछले classes में भी क्या कर रहे थे इसका सारा animation बताए थे कि कैसे काम कर रहा है तो सबसे पहला आप क्या लिए थे एक spindle ले लिए थे यह देखिए ऐसा spindle ले लिए थे चिक है दूसरा आप क्या किये थे axle ले लिए थे यह देखिए एक एकसल ऐसा ले लिए जैए ओके अब आप इस axle को क्या बोलते है C और एक और आपको एकसल ले लेना है थोड़ा बड़ा dimension का और एक वी ले लेना थे तो आप क्या करो इस axle को इसके अंदर बांदऴ और फिर ये जो एक्सल B है ये इसके उपर चला देखो ये इसके अंदर चला गया और ये इसके उपर चला गया है तो कुछ ऐसा भी कहते हैं फिर एक्सल B पर आपको वील को लाके माउंटिंग करते हूं चढ़ा दोस्के उपर तो यही बता रहा है कि it consists of a wheel A, wheel A है and two axle B and C और दो axle लगा हुआ है B and C the wheel and two axle are placed to the same spindle और एकी spindle पर सब को क्या किये है चढ़ा दिये हैं रख दिये which is supported in ball bearing और ball bearing दे दिये हैं क्योंकि अगर हम direct support पर देंगे तो वहाँ पर घरसन होगा friction डपलप होगा जिससे spindle का जो component है spindle का जो पार्ट से वो घिसने लगेगा तो बचाने के लिए क्लिए क्या क्या है ball bearing दे दिये हैं चेक है the effort is applied to the string which is wound round the wheel A हम लोग कहां पर effort लगा रहे हैं wheel A पर लगा रहे हैं इसमें इसमें से रसी को लपेटा गया है कि जब इस पर force लगाओगे तो रसी खुलेगा ठीक है another string is wound on the two axle B and C और जो दूसरा रसी का पाट लिये हैं उसको हम लोग B और C पर लपेटे हैं और ऐसा लपेटे हैं कि B पर वह लपता है और C पर वह खुले तो वही चीज़ यहां लिखा हुए the string on the wheel ध्यान देंगे the string on the wheel smaller axle are in the same direction मतब wheel और smaller axle का जो rotation मतब जो में खुल रहा है वह एक ही direction में देखे लिखा हुआ है the string on the wheel ठीक है and smaller axle are in the same direction whereas in bigger axle it is in opposite direction इसमें opposite direction में देखे आप इसको कीचोगे तो यह ऐसे खुलेगा यह भी खुलेगा पर यह लबटाएगा clear हो रहा है अब यहां से जो important चीज हमको निकल के आ गया है कि क्या क्या आ गया है तो distance moved by the effort in one revolution एक चक्कर मारेगा कौन मारेगा तो wheel तो एक चक्कर में इसका circumference कितना हो जाएगा 5D तो इसको कहेंगे distance moved by the effort okay चली आप क्या करेंगे length of string that wound on the bigger axle अब इस पर कितना लपटा रहा है यह पता करते हैं तो जब यह एक चकर मारेगा तो यह भी एक चकर मारेगा तो कितना होगा तो circumference पाई D1 दी क्या है बाभू तो D diameter of the wheel दी 1 का है diameter of the bigger axle और length of string that unbound on the smaller axle और smaller axle पर क्या होगा खुलेगा तो कितना खुलेगा एक चकर में तो पाई D2 देखो एक ही spindle पर रखा हुआ है इसलिए number of revolution सबका same होगा तो पाई D2 तो actual में total क्या हो रहा है देखो load क्या हो रहा है इसमें रसी जो ऐसे लपेट रहे है और इसमें खुल रहा है तो आखिर रसी कितना जो है वह उपर की और lift कर रहा है the net length of the string which get wound on the bigger तो कितना length जो है रसी का वह bigger excel पर wounding हो रहा है लपेटा जा रहा है तो आप क्या करो पहला वाला का निकाल लिए हो that is called pi D1 दूसरा वाला जिसमें खुल रहा है pi D2 फिक है माल लिजे 5 रुपया मेरे पास था 2 रुपया हम किसी को दे दे तो बचा कितना 3 रुपया तो 5 रुपया से लपता रहा है 2 रुपया खुल रहा है तो टोटल कितना मेरे पास बचा तो pi D2 ठीक है sorry pi D1 pi D1 minus pi D2 है ना ज्यादा में से कम तो यहां से यह पता चल गया है अब यहां से ध्यान दिजेगा तो देखो effort के लिए distance आपको पता चल गया है pi D लेना है अच्छा net length of the string which get wound on the bigger axle वो भी पता चल गया है pi D1 minus pi D2 अब हमको यह पता करना है कि आखीर load कितना lift कर रहा ठीक है तो याद रखना है की कभी भी movable pulley अगर use किया रहेगा ध्यान देंगे अगर कभी भी movable pulley use किया जाता है तो वहां पर हम इसको हटा रहे हैं उपर से कि अगर आपका movable pulley है तो यह ध्यान देना है कि movable pulley जब्बी रहता है उसमें जो load lifted होता है वर distribute हो हो जाता है हाफ हो जाता है अभी क्या पढ़ेते है नेट लेंथ आफ दे स्ट्रिंग विच गेट वांड ऑन द वीगर एक्सल पर कितना रसी को लपेटा गया है तो वहां से पता चल गया कि इसमें पाई डीवन लपेटा गया है पर पाई डीटू इसमें खुल रहा है तो ने लोड विल गेट लिफ्टेड बाई डिस्टेंस इतना है इक हाफ होता है तो अगर उसका आप मुवमेंट निकालेंगे जैसे मालीज़े यह आपका मुवेबल पुली है और यह आपका लोड यहां पर लोड है यहां पर एफ़र्ट है ठीक है इस के लिए तो आप मुवमें लिफ्टेड बाई टोटल लोड लिफ्टेड कि तो पाई बाई टू दीवन अब सबसे इसमें इंपोर्टेंट क्या आजाएगा तो वैलोसीटी रेशियो तो याद होगा वैलोसीटी रेशियो को हम लोग वी डॉट आर कहते थे और यह होता था डिस्प्लेस्मेंट या इ दिस्प्लेस्मेंट अफ लोड है ठीक है और डिस्टेंस ऑफ एफट कितना हुआ बाभू तो पाई डी है ना यह एफट यहाँ पर लग रहा है तो एक चकर मार रहा है तो पाई डी और दिस्प्लेस्मेंट अफ लोड कितना हुआ है तो पाई पाई चू कितना डीवन माइ एक्सल ए या बिगर एक्सल बोल सकते हैं एक्सल भी और डीटू क्या है इसमॉलर कि दाया ओफ एक्सल से ठीक है तो यहां से पाई कटी है तो कितना आ गया तो दी मतलब इसको तू पर भीज़ेंगे तो टू डी टू डी डिवाइद बाइ डीवन माइनस डी यह क्या निकल गया वेलोसेटी रेशी इसको आप भेर देंगे और इसको याद दर लेंगे ठीक है अब आम लोग क्या बतायता है कि हर एक मसीन में तीन फॉर्मूला आपको याद रखना है पहला क्या रखना है मेकेनिकल एडवांटेज्ट, वेलोसिटी रेशियो और इस्टिंसी तो वेलोसिटी रेशियो समझ में आपके है कितना तो टाइम ओफ विगर डाइमीटर अफ वी, दीवन माइनस दीटू, ठीक है चलिए, अब दूसरा हम लोग क्या निकालेंगे, मेकेनिकल एडवांटेज्ट, तो मेकेनिकल एडवांटेज्ट क्या होता है, लोड बाई, एफट, लोड कितना लगा हुआ है, माल देते हैं, लो समझ में आ चुका होगा कि कैसे डिफरेंशियल वी, एक्सल काम करता है, ठीक है, और इसका वेलोसिटी रेशियो, मेकेनिकल एडवांटेज्ट, एफिसेंसी क्या होता है, तो चलिए, एक छोटे से निम्रिकल के साथ इस को स्वाट करते हैं, ठीक है, चलिए, एक छोटे सा is applied to the wheel of diameter 250 mm, what is the velocity ratio, also find the efficiency, when the load of 1200 newton is lifted by an effort of 30 newton, ठीक है, तो clear हो गया question में, ये तो समझ में आ गया है, अच्छा, ये differential wheel and axle का question है, ठीक है, तो पहले तो आपको समझ में आना चाहिए, कि question कहां से किस topic है, तो कह रहा है कि the larger and smaller diameter of differential wheel and axle are 80 mm and 70 mm, respectively, the effort is applied to the wheel of diameter, यहां से देखेगा, wheel diameter आपको दिया हुआ है, question में, wheel diameter, तो wheel diameter को capital D कहेंगे, जहाँ effort लगा रहे है, उसको wheel diameter कहे रहे है, तो कितना दिया हुआ है, तो 250 mm दिया हुआ है, larger diameter आपको दिया हुआ है, larger diameter आपको दिया हुआ है, larger dia of axle, इसको हम लोग D1 कहते हैं, यह कितना दिया हुआ है, 80 mm, फिर क्या है बाबू, smaller dia of axle, इसको हम लोग D2 कह रहे हैं, यह कितना दिया हुआ है, 70 mm दे दिया हुआ है, तो question आपसे क्या पूछ रहा है, velocity ratio क्या होगा, और दूसरा question पूछ रहा है, efficiency क्या होगा, clear है, तो numerical में अगर आपको figure समझ में आता है, तो figure बना देना, अगर लग रहा है कि आपसे figure नहीं बनता है, तो कोई दिक्कत का बात नहीं है, तो velocity ratio में लोग पढ़े हैं, कि velocity ratio क्या होता था, 2 capital D divided by D1 minus D2, यहाँ, time meter दिया हुआ है, कितना है, 250 दिया हुआ है, यह कितना हो जाएगा आपको, 80 minus 70, देख लो, यहाँ से आप क्या कर सकते हो, तो यह आपका मिल जाएगा, 500, 500 divided by यह कितना हो जाएगा, 10, तो यहाँ से आपको निकल गया, 5, चेक कर लिंगे, एक बार, velocity ratio करेक्ट हो है, 250 है, यहाँ से velocity ratio आपको निकल गया, 50, अब हम क्या करेंगे, mechanical advantage पता करेंगे, तो mechanical advantage होता है, load by, effort, तो load आपको दिया हुआ है, 1200 newton, ठीक है, फट कितना होँआ है, 30 newton, 30 newton, तो newton कितना हो जाएगा, 40, देख लिजे, ठीक है, 40 आप, efficiency हमको निकालना है, efficiency क्या होता है, तो mechanical advantage by velocity ratio, तो यहाँ पर आपको mechanical advantage कितना आ रहा है, 40 आ रहा है, ठीक है, divided by कितना, velocity ratio, 50 है, into कितना, 100%, क्योंकि efficiency को हमें इसा हम लोग क्या करते है, percentage में represent करते है, तो यहाँ से आप काट तो इसको, यह देखो, कट गया, तो यह हो गया, 80%, ठीक है, तो यह मेरा answer हो गया, तो आपको यह पूरा numerical समझ में आगा, और हम लोग का numerical आगा, लगपक कुछ इसी pattern का आता है, बस आपको अच्छे से formula याद रखना है, और उसका application आप कहां कहां कैसी कर सकते, ठीक है, तो चलिए बस आज के लिए इतना ही रहने देते हैं, नेक्स लेक्चर में हम नए मसीं के साथ मिलेंगे, तब तक आप लोग मन लगा के खूप बढ़िए, ठीक है, थैंक्यू,